आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बिल्कुल नई रेसिपी जो बच्चों से लेके बड़ों तक सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। दोस्तों, आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, इसके अंदर आपको फालूदा का टेस्ट भी आएगा, शरबत का टेस्ट भी आएगा और milk shake का भी टेस्ट आने वाला है। तो बहुत ही मज़ेदार रेसिपी होने वाली है और इसे हम बनाएँगे इस खरबूजे के साथ। इसे मस्क मेलन भी कहा जाता है और इस टाइम पे मीठे मीठे खरबूजे मार्केट में आ गए हैं तो कुछ ना कुछ तो बनाना बनता ही है दोस्तों। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं muskmelon milkshake sharbat. दोस्तों, आज की ख़ास रेसिपी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक खरबूजा लिया है और खरबूजे इस टाइम पे मार्केट में सब जगह मिल रहे हैं। तो चलिए इसे दो भाग में कट कर लेते हैं और आज की ये रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी होने वाली है। तो चलिए हमने इसे बीच में से कट कर लिया है। अब जो इसके अंदर बीज होते हैं, खरबूजे के अंदर जो बीज होते हैं, उन्हें हम इस तरह से निकाल देंगे। तो ये हमें नहीं चाहिए तो इसको हम निकाल देते हैं। यहाँ पर हमें खरबूजे का सिर्फ पल्प ही चाहिए। तो चलिए बीज को हटा देते हैं और इस तरह से हम सारा पल्प निकाल लेंगे। आप चम्मच से भी निकाल सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास icecream स्कूपर है तो मैं इससे निकाल रही हूँ। मैं आपको चम्मच से भी दिखा देती हूँ कि आप चम्मच से भी इस तरह से खरबूजे का पल्प निकाल सकते हैं। तो देखिए इस तरह से बस हमें ये सारा पल्प चाहिए। तो मैंने इसे एक बाउल में रख लिया है। दोस्तों, ये आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। खरबूजे के दूसरे पीस में से भी हम पल्प निकाल लेंगे और इसके बाद हम इसे एक ग्राइंडिंग जार में डालकर पीस लेंगे। इसके अंदर आपको पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है दोस्तों। तो चलिए इसे साइड में रखते हैं। और अब यहाँ पर हमने एक पैन को गैस पे चढ़ा लिया है और इसके अंदर हम एक लीटर दूध डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने फुल फैट दूध लिया है दोस्तों। यहाँ पर मैंने पहले से उबला हुआ दूध लिया है। आप यहाँ पर कच्चा दूध भी ले सकते हैं। अब हम इसे गर्म होने के लिए रख देंगे। जब तक दूध गर्म हो रहा है, यहाँ पर हमने आधा कप दूध अलग से लिया है और इसके अंदर हम एक बड़ा चम्मच कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे। दोस्तों, ये वेनिला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर है और इसे दूध में डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जो दूध हमने यहाँ पर लिया है दोस्तों, ये रूम टेम्परेचर पे है, आपको यहाँ पर गर्म दूध नहीं लेना है। तो चलिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि इसके अंदर गुठलियाँ वगैरह बिल्कुल भी ना रहे। तो चलिए अब हम दूध को देख लेते हैं। दूध को हमने गर्म होने के लिए रखा हुआ था, तो यहाँ पर दूध अच्छा गर्म हो गया है, यानी कि दूध में एक अच्छा बॉयल आ गया है। तो एक बार चलाते हुए इसे मिक्स कर लीजिए ताकि ये पैन से बाहर ना आ जाए। अब हम इसके अंदर चीनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ कप चीनी ली है, यानी कि एक कप से थोड़ा सा कम चीनी मैंने यहाँ पर ली है। और चीनी को थोड़ा-थोड़ा करके दूध के अंदर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब चीनी अच्छे से घुल जाए तब हम इसके अंदर जो हमने कस्टर्ड पाउडर वाला घोल बनाकर रखा था तो वो आप इसके अंदर डाल दीजिए। एक बार इसे चम्मच से मिक्स कर लीजिए। तो इसे डालने के बाद अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। और दूध में जैसे ही एक उबाल फिर से आ जाता है, आप गैस के फ्लेम को लो कर दीजिए और दूध को तीन से चार मिनट के लिए लगातार चलाते हुए पका लेंगे ताकि दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। हमें बहुत ज़्यादा इसे रिड्यूस नहीं करना है, बस थोड़ा सा इसे पका लेंगे। तीन से चार मिनट के लिए आप इसे पका लीजिए। पकाने से क्या होगा कि दूध थोड़ा सा थिक हो जाएगा और उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
तो आपको इसके अंदर मिल्क पाउडर या फिर condensed milk डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए मैंने इसे तीन चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और दोस्तों, अगर आप मीठा थोड़ा कम पसंद करते हैं तो आप चीनी अपने हिसाब से भी इसके अंदर डाल सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब दूध पूरी तरह से ठंडा हो जाए, उसके बाद आप इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए ताकि ये एकदम चिल्ड हो जाए। अब यहाँ पर गैस के ऊपर मैंने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। दो गिलास पानी को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। और दोस्तों, यहाँ पर मैंने साबूदाना लिया है। ये बारीक वाला साबूदाना है तो आधा कप हमने यहाँ पर साबूदाना लिया है। जैसे ही पानी गर्म हो जाए, हम इसके अंदर ये साबूदाना डाल देंगे और अच्छे से एक बार चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे ताकि साबूदाना अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और जब साबूदाना पक जाता है तो ये एकदम ट्रांसपेरेंट हो जाता है। तो आप इसे थोड़ा सा खाकर भी चेक कर सकते हैं कि अच्छे से पक गया है या नहीं। तो बहुत अच्छे से ये फूल जाता है और आज की हमारी रेसिपी के अंदर ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो देखिए मैंने इसे तीन चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पका लिया है और साबूदाना यहाँ पर अच्छे से पक चुका है। आप देख सकते हैं कि ये एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया है। बस आपको इसे इतना ही पकाना है। तो चलिए अब हम इसे एक छलनी में डाल लेंगे। तो मैंने इसे एक छलनी के अंदर डाल दिया है और ऊपर से हम यहाँ पर ठंडा पानी डाल देंगे ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस जो है वो रुक जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साबूदाना एकदम खिला खिला हो गया है। तो चलिए आज की ख़ास रेसिपी के लिए सारी चीज़ें तैयार हो गई हैं और यहाँ पर दूध को भी हमने अच्छा ठंडा कर लिया है। मैंने इसे ठंडा होने के बाद फ्रिज में रख दिया था। अब ये बिल्कुल चिल्ड है, एकदम ठंडा है और ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा गाढ़ा और हो जाता है। तो चलिए अब दूध के अंदर हम सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो जो हमने खरबूजे को पीस कर रखा था, वो जूस आप यहाँ पर इसके अंदर डाल दीजिए और जैसे हम ये खरबूजे को पीस कर यहाँ पर डालते हैं, आप इसका दूध का कलर देख सकते हैं। कितना अच्छा हो गया है और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है दोस्तों। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे साबूदाना, जो साबूदाना हमने बॉईल करके रखा था और आज की हमारी रेसिपी में साबूदाना इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। दोस्तों, आज की ये जो हमारी रेसिपी है ना, उसे आप खाकर पिएँ या पीकर खाएँ, बिल्कुल वैसे वाली है तो बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होने वाली है। तो चलिए साबूदाना डालकर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसके अंदर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से बादाम और पिस्ता को बारीक काट कर डाल दिया है। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो। तो चलिए यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स डालकर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसके अंदर सब्जा के बीज ऐड करेंगे। दोस्तों, एक चम्मच सब्जा के बीज को मैंने थोड़े से पानी के अंदर भिगो कर रख दिया था। पाँच दस मिनट में ये बहुत अच्छे से फूल जाते हैं। तो ये भी हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होते हैं और पेट को काफ़ी ठंडक देते हैं, इनकी तासीर काफ़ी ठंडी होती है। तो अब हम थोड़े से यहाँ पर ड्राई रोज़ पेटल्स डाल देंगे, यानी कि गुलाब की थोड़ी सी सूखी हुई पत्तियाँ हम यहाँ पर डाल देंगे। ये हमारे शरबत के टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ा देती हैं और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। अब यहाँ पर थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और यहाँ पर हमारा बहुत ही ज़्यादा tasty muskmelon milkshake sharbat तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए जल्दी से इसे सर्व कर लेते हैं और आप इसे ठंडा ठंडा ही सर्व कीजिए। अब काफ़ी लोगों को बर्फ़ वगैरह शरबत के अंदर पसंद नहीं होती तो आप इसके अंदर बर्फ़ वगैरह ऐड मत कीजिएगा। आप इसे ऐसे ही फ्रिज में रख के ठंडा करके सर्व कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर बहुत ही मज़ेदार एकदम ठंडा ठंडा milk shake sharbat तैयार हो चुका है फ्रेंड्स, जल्दी से इसे हम सर्व कर लेते हैं। और दोस्तों, आप इस muskmelon milkshake sharbat को फ्रिज में तीन चार दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब आपका पीने का मन हो तो आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए थोड़ा सा इसे गार्निश कर लेते हैं। तो वैसे थोड़ा सा गुलाब की पत्तियों के साथ और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ हम इसे गार्निश कर लेंगे ताकि ये देखने में भी अच्छा लगे और इसको देखते ही पीने का मन करे। तो दोस्तों, यहाँ पर शरबत बिल्कुल तैयार हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आती है दोस्तों तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। जल्द मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.